चलिए बढ़ते आगे और चौथी तिमाही में बैंक और NBFC सेक्टर से क्या है उम्मीदें नतीजों के लिहाज से, परफॉर्मेंस के लिहाज से, इसका पूरा विश्लेषण देने के लिए तैयार हैं वरुण हमारे साथ। वरुण बताएं।
तो अनिल जी, अब तक के जो क्वार्टरली अपडेट्स आए वो तो एक ही तरफ इशारा कर रहे हैं कि आपको शायद ग्रोथ जो है वो अच्छी देखने मिलेगी, खासकर जो लोन ग्रोथ है वो अच्छी रहेगी। retail और SME ये दो सेगमेंट्स है जहां से सबसे ज्यादा मदद मिलने वाली है। एक दिक्कत शायद हो सकती है और वो है नेट इंटरेस्ट मार्जिन की। एक्चुअली जितनी रिपोर्ट्स में पढ़ रहा था सबके सब कह रहे थे कि नेट इंटरेस्ट मार्जिन स्टेबल रहेंगे, स्टेबल रहेंगे। इसके पहले जब भी क्वार्टरली अपडेट्स आते थे कंपनियों के, आई मीन ये जो क्यू थ्री की जितनी भी रिपोर्ट आती थी, सब कहते थे कि नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो है वो बढ़ेंगे। इस बार कोई बढ़ेंगे नहीं कह रहा है, सब कह रहे हैं कि स्टेबल रहेंगे। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद हो सकता है कि आपको इस बार नेट इंटरेस्ट मार्जिन में कुछ कंपनियों में दबाव देखने मिले। वैसे भी हमने देखा कि फेडरल बैंक जैसी कंपनियां जो है वहां पे जो ओवरऑल कासा रेशियो है वो गिर के आया है, तो ऐसी कुछ कंपनीज हो सकती है जो कि आपको दिक्कत दे। क्रेडिट कॉस्ट जो है वो ओवरऑल उसमें कमी आने वाली है। एसेट क्वालिटी जो है उसमें सुधार इस बार भी आपको देखने मिलेगा। स्लिपेजेस बाकी कंपनियों के ठीक रहेंगे, लेकिन बंधन बैंक में कुछ रिपोर्ट्स ऐसे हाईलाइट कर रही है कि स्लिपेजेस शायद एलिवेटेड लेवल पर रह सकते हैं, जिसका इंपैक्ट आपको प्री प्रोविजनिंग प्रॉफिट पे देखने मिल सकता है। सरकारी बैंक्स में वेज रिवीजन, खासकर एसबीआई में वेज रिवीजन का इंपैक्ट जो है आपको शायद थोड़ा बहुत देखने मिलेगा। हालांकि कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं जिस तरह से प्रॉफिट कंपनी आजकल डिलीवर कर रही है, लेकिन थोड़ा बहुत इंपैक्ट आपको देखने मिलेगा। Housing Finance कंपनीज अच्छी ग्रोथ रहेगी। और थोड़ी देर पहले सिद्धार्थ जी कह रहे थे कि अशोक लेलैंड में अच्छी ग्रोथ आपको देखने मिलेगी। इनफैक्ट जितनी रिपोर्ट्स में खड़ा पढ़ रहा था सबके सब कह रहे थे कि जो कमर्शियल व्हीकल फाइनेंसिंग है वहां पे शायद आपको इस बार काफी बेहतर ग्रोथ देखने मिल सकती है। तो श्रीराम ट्रांसपोर्ट जो है वहां पे आप नजर रखिएगा। तिमाही दर तिमाही गोल्ड लोन कंपनीज जो है उनमें थोड़ा बहुत धीमापन आपको देखने मिलेगा, इस तरह की रिपोर्ट्स हाईलाइट कर रही है। क्रेडिट कार्ड कारोबार जो है उसमें अभी भी मार्जिन में दबाव होगा कि वो जो रिवॉल्व रेट है वो लगातार पिछले कुछ क्वार्टर से दबा हुआ है। इस बार भी वहां आपको थोड़ी बहुत you know सुस्ती देखने मिलेगा। इसके लिए एसबीआई कार्ड जैसी कंपनी जो है वहां मार्जिन में शायद आपको थोड़ा बहुत दबाव देखने मिल सकता है।
अच्छा, तो इस बार थोड़ा मार्जिन में दबाव
हो सकता है। वो रिवॉल्व रेट तो आई मीन बहुत टाइम से ऐसे ही चल रहा है। लेट्स सी कि क्या इस बार निकल के आता है।
अपडेट सब ऐसे दमदार।
अपडेट्स तो ठीक आए हैं, लेकिन वो रिवॉल्व रेट के अपडेट्स देते नहीं है।
हाँ, <laughs> ठीक है।